सो, जी हाँ भाई, अगर BCA आप ऐसे इंस्टीट्यूट से कर लोगे तो आपका ज़िंदगी उसको बर्बादी जैसा मैं बोलूँगा, because आप परेशान हो जाओगे आफ्टर कंप्लीटिंग BCA। हो सकता है आप फ्री फ्री में पास हो जाओ, हो सकता है पर्ची चल जाए, मतलब चीटिंग हो जाए। आ, ऐसे बहुत सारे लोग सोचते हैं, बहुत से स्टूडेंट सोचते हैं कि बस BCA किस तरह से निकल जाए, नौकरी तो ढूंढ ही लूँगा। नहीं, ऐसे मत सोचना कभी भी, आपका फ्यूचर फिर तबाह हो सकता है। तो इस वीडियो में आपको जानकारी मिलेगा कैसे इंस्टीट्यूट से आपको BCA नहीं करना चाहिए, और दूसरा जानकारी मिलेगा, थोड़ा ब्रीफ बताऊंगा because किसी और वीडियो में बताऊंगा डिटेल्स में कि भाई आप क्या पैरामीटर्स को लेके कॉलेज में एडमिशन लें, तो कैसे कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना चाहिए। तो वो जब मैं पैरामीटर्स बताऊंगा उसी में आ जाएगा। तो पहला, ऑनलाइन सर्च करके, कि ऑनलाइन आपने सर्च करा, कहीं पे पढ़ लिया कि कॉलेज टॉप कॉलेज है, बहुत बढ़िया प्लेसमेंट दे रहा है, एडमिशन मत लीजिए। Because online क्या होता है, ऑनलाइन में 80% स्पॉन्सर्ड होता है, 20% रियलिटी होते हैं। अरे सच बात है। इसका मतलब ये नहीं कि ऑफलाइन में घपला नहीं है भाई, ऑफलाइन का घपला ऑनलाइन ही आ रहा है, तो वो घपला आप समझ भी नहीं सकते। एज ए स्टूडेंट समझना बहुत बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बोलूँगा टूथपेस्ट, तो आप टूथपेस्ट नहीं बोलेंगे, कुछ एक कंपनी का नाम बताएंगे, तो वैसे उस लेवल का आपके ब्रेन में, आपके साइकोलॉजी में, आपके अंदर डाल दिया गया है, एडवर्टाइजमेंट दिखा दिखा के, दिखा दिखा के। आपके पेरेंट्स भी वही बात करते हैं, समझ रहे हो। तो वहाँ क्या उस तरह का साइकोलॉजिकल माइंडसेट बना दिया जाता है। बट जब रियलिटी देखते हैं तो क्या होता है भाई, तो बेकार चीज़ है, हम तो बेकार जगह से पढ़ लिए, तो ये चीज़ें। तो टीवी पर ऐड आता है, टीवी पर ऐड आ रहा है, आपका नेट पर ऐड आ रहा है, कोई बोल रहा है यूट्यूब पर काफ़ी बढ़िया कॉलेज है, बहुत अच्छा है, ऐसे आप कंसीडर कर सकते हैं। एडमिशन से पहले कुछ पैरामीटर्स है उसको चेक करना है। BCA कितने साल का होता है भाई? तीन साल का होता है। और आपका ये तीन साल है बहुत क्रूशियल है, because आप जवान हैं, आपके जो ब्लड है काफ़ी एक्टिव है, आपकी बीमारी नहीं होगा मोस्ट प्रोबेबली, मतलब होने का चांसेस बहुत कम है because अभी आप यंग हैं। तो इस टाइम का आपने गवाह कर दिया गलत चीज़ों में, मतलब फालतू इजी या फिर बोल सकते हो फ्री के चक्कर में, तो आप आगे के जो लाइफ आएंगे उसमें आपको बहुत स्ट्रगल करना पड़ेगा। मैं आपको डराने के लिए बोल नहीं रहा हूँ, this is not a motivational video. ये वीडियो है आपको रियलिटी चेक करने का, आपको सच्चाई बताने का, जो इन जनरल आपको यूट्यूब वीडियो में बहुत कम जगह पर मिलते हैं, मिलते हैं बहुत कम जगह पर मिलते हैं। मेरे को उससे मतलब नहीं, मुझे सच बताने से मतलब है। तो पहला क्या करना है आपको, कोई भी कॉलेज करें पता लगता है, उठ करके उसको फ़ोन मत करो कॉलेज वालों के भाई मेरे को एडमिशन लेना है। फिर आपको क्या करेंगे, मोल्ड कर देंगे, आपको कन्विंस कर लेंगे और आपका एडमिशन करवा देंगे। एक बार पैसा गया वापस नहीं आएगा, फिर आने का chances zero point zero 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 one percent है।
एक बार पैसा अगर चला गया फिर घर वाले के घर वाले थोड़ा सा गुस्सा करेंगे, पैसा दे दिया तुमने अब एडमिशन ले नहीं रहे। तो घर वालों को क्या होता है, वही आउटकम चाहिए होता है। घर वाले देखते हैं मेरा बच्चा गया है, मैं पैसा दिया, इन जनरल घर वाले इतना कुछ नहीं, बच्चे का प्रॉब्लम क्या है वो इतना कोई देखता नहीं है। आज मैं मैंने ये चीज़ देखा है बहुत जगह पर, टेन में से टू थ्री मतलब टेन में से out of hundred percent thirty percent या ट्वेंटी परसेंट या लेस देन that also घर वाले आपको हेल्प करते हैं कॉलेज चूज़ करने के लिए, बहुत सी चीज़ों के लिए। अदर क्या होता है उनको ही पता नहीं होता तो क्या आपको हेल्प करेंगे, ठीक, वो आपको पैसे दे सकते हैं अगर वो भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम बहुत जगह पर है, बट मेजोरिटी केसेस में जो मिडिल क्लास के बच्चे होते हैं पैसे देते हैं घर वाले, बट बाकी खुद करना होता है। तो खुद आप ऐसे नेट के चक्कर में मत पड़ो, नेट से सीखो, नो प्रॉब्लम। तो आपको क्या करना चाहिए, आपको कॉलेज के बाद कॉलेज का लिस्ट बना लो कि भाई कौन कौन सा कॉलेज है अच्छे हैं, ठीक है। और मैंने बताया था BCA का प्रॉब्लम क्या है लास्ट वीडियो में, उसको देख सकते हैं आप, BCA के साथ क्या प्रॉब्लम है बेसिकली, क्यों मैं इतना ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता हूँ BCA कोर्स। लेकिन जब मान लो बीटेक कर ही नहीं सकते, पैसे का प्रॉब्लम है, या फिर आपको लग रहा है BCA जो कॉलेज मिल रहा है काफ़ी अच्छा कॉलेज मिल रहा है, प्लेसमेंट अच्छा है, तो इसलिए इस वीडियो को बनाया मैंने। तो आपको क्या करना होगा, आपको रियलिटी चेक करना होगा, आपको देखना होगा उस कॉलेज में BCA में फर्स्ट ईयर में कितने बच्चे हैं, टोटल बच्चे, एक बैच में नहीं, टोटल बच्चे। अगर BCA में टोटल बच्चे 120 से ज़्यादा हैं फर्स्ट ईयर में, एडमिशन मत लेना। क्यों बता रहा हूँ, बताऊँगा अभी। दूसरा क्वालिटी चेक करना है आपको, ऑनलाइन या फिर डिस्टेंस एजुकेशन BCA का नहीं करना है। चाहे आपको बोल दिए हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट असिस्टेंस, कुछ भी नहीं मिलता भाई, ये झूठ है, सरासर बहुत बड़ा झूठ है। मैंने जहाँ से पढ़ा था वहाँ पर भी लिखा, भी लिखते हैं हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट असिस्टेंस। भाई हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट हमारे टाइम नहीं होता, इतने अच्छे बच्चे तो अब कहाँ से कर लेंगे वो। इसका मतलब नहीं बच्चे भी ख़राब हैं, मतलब उस जो कॉलेज का उस टाइम क्वालिटी बच्चा हमारे टाइम में था, हमारे बैच में था, उसके बाद से कभी उस कॉलेज में क्वालिटी बच्चा, इतना ज़्यादा क्वालिटी बच्चा गया ही नहीं है मेरे ब्रांच में मैकेनिकल में, क्योंकि उसके बाद सी एस सारे चलाना शुरू कर दिए। तीसरा चीज़ क्या चेक करना है आपका, प्लेसमेंट। हर जगह पर क्या होता है, हाईएस्ट पैकेज को शो किया जाता है। ये देख के मत जाना भाई, क्या देखना है आपको, आपको देखना है कि BCA में हाईएस्ट पैकेज कितना गया है। पहला, ये इतना इंपॉर्टेंट पैरामीटर नहीं है, इंपॉर्टेंट क्या है, BCA में दो पैरामीटर इंपॉर्टेंट। BCA में एवरेज पैकेज कितना गया है। अगर एवरेज पैकेज देखो भाई, टॉप टॉप कॉलेज का देखा हमने, दो लाख, तीन लाख, साढ़े तीन लाख ऐसे है। ये टॉप नंबर वन कॉलेजेस जो बोलते हैं ना वो है, वहाँ पर एडमिशन लेना बहुत मुश्किल है। तो ऐसे नॉर्मल कॉलेजेस में उतने ही मिलते हैं भाई। लेकिन मैंने देखा है BCA में अगर आपको 2.4 का एवरेज पैकेज मिल रहा है उस कॉलेज में, और आपको IT field मिल रहा है, मार्केटिंग वाला नहीं, then that is a good college. But ये एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। नेक्स्ट जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो क्या है, कितना परसेंट बच्चों का जॉब लगा। तो मान लो सौ बच्चे थे, सत्तर का जॉब लगा, मतलब सेवेंटी परसेंट बच्चों का जॉब लगा। तो यहाँ पर सारे कॉलेजेस क्या गेम खेलते हैं, एलिजिबल कैंडिडेट देते हैं, भाई कितना एलिजिबल थे। तो आपको बता देता हूँ, BCA के बाद जॉब लेने जाते हैं, IT company आती है, तो वहाँ पर क्या होता है, परसेंटेज वो देखते हैं। बहुत जगह पर देखा मैंने, कुछ जगह पर देखते भी नहीं है, बट बहुत जगह पर देखा है। मेरे एक स्टूडेंट ने अभी कुछ टाइम पे मैसेज किया था, बोले सर आपने सही बोलता बोलते थे कि परसेंटेज मैटर करता है। हमारे कॉलेज में कंपनी आई, बीटेक का बच्चा था, उसने दस लाख का पैकेज का ऑफ़र करा। हमारे कॉलेज में सात सौ बच्चे थे, पता नहीं <laughs> ऐसे कॉलेज में एडमिशन क्यों लेते हो। उसके बाद उसने बोला कि भाई आपका जो परसेंटेज होना चाहिए टेंथ और ट्वेल्थ में एटी परसेंट होना चाहिए। सात सौ से घट का कितना हो गया, एक सौ पचास बच्चा हो गया। तो मतलब क्या हुआ, अगर आपका परसेंटेज बहुत अच्छा नहीं है तो आप प्रॉब्लम फेस कर सकते हो, ये सच बात है। जो भी आपको बोला ना परसेंटेज मैटर नहीं करता है, उसने आपको आधा आधा कहानी सुनाया है, पूरा कहानी नहीं सुनाया, या फिर उसको ही नहीं पता होगा, ये भी हो सकता है। कई आपको ज्ञान देंगे डिग्री मैटर नहीं करता, कहीं से कर लो, मैटर करता है भाई, कॉलेज मैटर बहुत करता है, किस तरह का डिग्री है वो भी मैटर करता है, बहुत ज़्यादा करता है। ये जो बातें बोलते हैं उनसे दूर रहना, आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत फेस करना पड़ेगा। वन साइड बातें लेके कभी मत चलो, हमेशा आप अच्छाई और उसका प्रॉब्लम क्या है ज़रूर देखिए। उसको देख के इंस्टेंटली ख़राब लग सकता है, पर लॉन्ग टर्म में वो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगा। समझ रहे हो? ऑलवेज थोड़ा विजनरी बनिए, मतलब लॉन्ग टर्म का सोचिए, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, लाइफ बहुत लंबी है ना, सत्तर साल के आसपास जिएंगे आप, सत्तर साल एटलीस्ट एवरेज सत्तर साल है, अस्सी नब्बे साल भी हो सकता है। तो भाई अगर आप दो दिन का, पाँच दिन का, दस दिन का, एक दो साल का सोच रहे हो तो दिक्कत आएगा। वैसे बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं सर आसान क्या है, कहाँ पर इजीली हम पास हो जाएंगे। मैं समझ जाता हूँ कि इजीली मतलब क्या बोल रहे हैं, पर्ची चल जाएगा। भाई आपको पास नहीं होना एग्ज़ाम, वो तो एक पैरामीटर है सिंपल सा। आपको अच्छे परफॉर्म करना है अपने लाइफ में, चाहे जॉब करो बिजनेस करो। तो जब आप शुरू से ही आपका माइंडसेट ऐसा बन जाएगा, स्ट्रगल नहीं करना, सीखना, फ्री में सब कुछ मिल जाना, तो आपको दिक्कत आएगा। समझ रहे हो क्या बोल रहा हूँ मैं? सो और फ्री वाला चीज़ फ्री वाला जैसा ही होता है, क्वालिटी नहीं होता है उसमें इन जनरल। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्सेप्ट मंदिर के प्रसाद। मैंने जहाँ पर मंदिर के प्रसाद खाए हैं, बहुत अच्छे प्रसाद, मज़ा मज़ा आता है खाने में, ठीक है। तो अच्छा, नेक्स्ट हम बात करते हैं आपका और एक पैरामीटर जो है लोकेशन काफ़ी अच्छा मैटर करता है। बहुत टाइम अगर अच्छे लोकेशन में कॉलेज है तो मैटर करता है। कॉलेज कितना पुराना है मैटर करता है, कॉलेज में कितने अच्छे टीचर्स हैं मैटर करता है। बट जो की पैरामीटर्स है वो तीन चीज़ें हैं। एक है कितने स्टूडेंट, दूसरा परसेंटेज ऑफ बच्चे का, कितने परसेंट बच्चों का जॉब लगा, तीसरा एवरेज पैकेज। ये तीन काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको देख के एडमिशन लेना चाहिए। आप क्या करोगे, नेट पर सर्च करोगे, गलत कर रहे हो। तीन साल का कोर्स है। अच्छा, परसेंटेज अब कितने परसेंट बच्चों का जॉब लगेगा तो अच्छा कोर्स बोलोगे, मतलब अच्छा कॉलेज में बोलूँगा seventy percent at least, hundred percent तो कहीं भी नहीं है। एक दो ब्रांच में हो सकता है, बीटेक वाले एक दो ब्रांच में होता है, लेकिन बाकी कहीं भी नहीं होता है। झूठ बोलते हैं आपको, एलिजिबल नहीं होता है। वो भी हंड्रेड परसेंट जो बोलते हैं ना, एलिजिबल कैंडिडेट में से बहुत सारे बच्चे पास नहीं कर पाते हैं, ये रियलिटी है। आईआईटी में भी, एनआईटी में भी बहुत सारे बच्चों के बस की बात नहीं होता है, because भाई पढ़ाई करना आसान थोड़ा है, थोड़ा डिफिकल्ट काम है, बट जिसका हैबिट बन गया वो अच्छा से पढ़ लेता है। अच्छा, तो क्या करना है, कैसे पता लगेगा कॉलेज काफ़ी बढ़िया है? वेबसाइट से नहीं। आप क्या करिए, आप चुपचाप उस कॉलेज कैंपस में जाइए, एक दो दिन बिताओ यार। तीन साल बर्बाद करने से बेटर है एक दो दिन बर्बाद कर लो। तो ऐसे कॉलेज जहाँ पर मैंने जो बोला जो पैरामीटर्स में नहीं उतरते हैं, तो वहाँ पर एडमिशन नहीं लेना है। लोगे तो वहाँ पर क्या होगा, आपका तीन साल लर्निंग कुछ नहीं होगा, इन जनरल फ्रस्ट्रेशन होगा। और बाद में बोलोगे मेरा लाइफ बर्बाद हो गया, मैंने पैसे बर्बाद हो गए, और फिर बहुत प्रॉब्लम आता है दोस्त। So I don't want you to face the problem. So spend your time wisely now for choosing good college. जितना बेटर फाइंड आउट कर सकते हो आप, और ये कोई आपको बताएगा नहीं। मेरे पास लिस्ट है अच्छे कॉलेजेस का, बट बताता क्यों नहीं हूँ इन जनरल, because मतलब लिस्ट अच्छे कॉलेज का मतलब क्या, बीटेक वालों का भी है, BCA का ठीक ठाक है, इतना अच्छे कॉलेजेस BCA के हैं नहीं इंडिया में, आई जैसे बीटेक का है। तो मैं बीटेक का लिस्ट बताता भी हूँ, बताऊँगा इस चैनल पर, वो अच्छे कॉलेजेस का बताऊँगा जिनका इतना फ़र्क नहीं पड़ता टाइम के साथ। बट बहुत कॉलेजेस का देखा जहाँ पर डायरेक्ट एडमिशन हो रहा था, कोई एंट्रेंस वेंट्रेंस की जरूरत नहीं था। एक दो बैच का काफ़ी अच्छा प्लेसमेंट हुआ, उसके बाद हालत हालत ख़राब हो गया। उसको देख के मैं कॉलेजेस रिकमेंड नहीं करता हूँ नेट पर इन जनरल। सो इसलिए मैं सबको बोलता हूँ भाई खुद जाओ, कैंपस देखो, रियलाइज़ करो, admission low, and this is the best way to get started. और कैंपस जाओगे ना तो रिसेप्शन से बात मत करो, बच्चों से बात करो, कैंटीन में सुनो बच्चे क्या बात कर रहे हैं। कैंटीन है आसपास कहीं, मान लो बच्चे बैठे हैं बहुत सारे उसी कॉलेज के बच्चे हैं, तो और बात करो, तो उससे आपको रियलिटी पता लगेगा। ठीक है, ये था पूरा video. Thank you very much watching this video. अब वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नया सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.